नाज़रीन और तलबा, आदाब अर्ज़ है। मैं प्रोफेसर मोहम्मद मसूद हुसैन, निज़ामत फासलाती तालीम, Maulana Azad National Urdu University, इस तालीमी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करता हूँ। आज के इस प्रोग्राम में हम साल सुवम के निसाब से एक यूनिट जिसका उन्वान है हाज़मे की फ़ेलियात, physiology of Digestion, इस पर बातचीत करेंगे। ये समझने की कोशिश करेंगे कि हाजिमा क्या है, कितने तरह के हाज़मी उमूर होते हैं, मुख्तलिफ़ जानवरों में हाज़मे का अमल किस तरह होता है और हाज़मे की मुकम्मल तफसीलात की जानकारी हासिल करेंगे। जब कभी हम देखते हैं कि कोई शख्स कमज़ोरी, नातवानी, निखाहत की वजह से अचानक पस्ती का शिकार हो जाता है, तो उसकी पस्ती को दूर करने और उसकी आम हालत बहाल करने के लिए हम फौरी ग्लूकोज़ का एक या दो चम्मच पानी में मिलाकर उसको पिला देते हैं और उसके फौरी बाद वो शख्स ठीक हो जाता है। तो मेरा सवाल ये है कि हम ग्लूकोज़ ही का सिलेक्शन क्यों करते हैं, कोई और ग़िज़ा क्यों नहीं खिलाते, जैसे कि बिरयानी क्यों नहीं खिलाते या फिर चिप्स क्यों नहीं खिलाते? तो हम इसी और तरह के सवालात का जवाब भी इस सेशन के दौरान में जानेंगे। अब शुरू करते हैं हम सबसे पहले कि physiology of Digestion क्या है, हाज़मे का अमल क्या होता है। हमारी ग़िज़ा अक्सर सूरतों में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और चर्बी पर मुनहसिर होती है। हमारी ग़िज़ा का ज़्यादातर हिस्सा इन्हीं पर मुश्तमिल होता है। ग़िज़ा हमें तवानाई हासिल करने का सबब बनती है। तवानाई क्या है? काम करने की सलाहियत को तवानाई कहते हैं। लेकिन ज़रूरी ये है कि हम इस बात पर गौर करें कि हमारी जो ग़िज़ाएँ हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और चर्बी, ये बड़े-बड़े सालमों पर मुनहसिर होती है और इनका सालिमी वज़न बहुत ज़्यादा होता है। जैसे अगर हम प्रोटीन्स को लें, जैसे प्रोटीन्स गोश्त में होता है, प्रोटीन्स तरकारियों में होता है, प्रोटीन्स बीन्स में होता है। अगर हम प्रोटीन्स की बात करते हैं तो इसका सालिमी वज़न या मॉलिक्यूलर वेट एक लाख से लेकर कई मिलियन पर मुश्तमिल होता है। तो ज़ाहिर बात है कि ये कसीफ सालिमात हैं। इसी तरह से चर्बी का वज़न भी बहुत ज़्यादा होता है और कार्बोहाइड्रेट्स भी बहुत ज़्यादा वज़नी होते हैं। इन ग़िज़ाई सालिमों को छोटे-छोटे सालिमों में तब्दील कर दिया जाना ज़रूरी है ताकि ये खून में जज्ब हो सकें और जिस्म की मरम्मत के लिए या फिर तवानाई की फराहमी के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो इस सिलसिले में Digestion का जानना ज़रूरी है। Digestion या हाजिमा एक ऐसा अमल है जिसमें ग़िज़ा के बड़े बड़े सालमात हाइड्रोलिटिक या इंजामेटिक हाइड्रोलिसिस के ज़रिए से, खामिरी आबपाशी के ज़रिए से छोटे सालमों में तब्दील कर दिए जाते हैं ताकि ये आसानी से खून में जज्ब हो सकें। इस अमल को डाइजेशन या हाजिमा कहा जाता है। हाज़मी निज़ाम दो तरह के होते हैं, एक इंट्रासेलुलर डाइजेशन और दूसरा एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। जैसे प्रोटोजोआ है तो इसमें डाइजेशन का अमल फूड वैक्यूल्स में मुकम्मल होता है। तो फूड वैक्यूल्स जब फॉर्म होते हैं तो फूड वैक्यूल्स में खामरे इफराज किए जाते हैं और अमल हाजिमा मुकम्मल हो जाता है। ये चूँकि एक ही खलवी के अंदर मुकम्मल होता है, इसको अंदरूनी खलवी हाजिमा या इंट्रासेलुलर डाइजेशन कहते हैं। इसी तरह से स्पॉन्जेस, टीनोफोर्स, सीलेंट्रेट्स और टर्बेलेरियंस में भी इंट्रासेलुलर डाइजेशन हो जाता है। सीलेंट्रेट्स में इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर दो तरह के डाइजेशन होते हैं। एक और मुस्बित पहलू ये है एक्स्ट्रासेलुलर डाइजेशन में कि यहाँ दो ओपनिंग्स होते हैं, एक के ज़रिए ग़िज़ा दाखिल की जाती है और दूसरी ओपनिंग के ज़रिए गैर हज़म शुदा ग़िज़ा जिस्म के बाहर खारिज कर दी जाती है। इसी तरह से गैस्ट्रोपोड्स में भी इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है, जबकि सिफेलोपोड में डाइजेशन का अमल एक्स्ट्रासेलुलर होता है। प्रोटीन, निशास्ता और चर्बी दरअसल अपने इनफरादी इकाइयों या पॉलीमर्स पर मबनी होते हैं। जैसे प्रोटीन्स अमीनो एसिड्स पर मुश्तमिल होता है, निशास्ता ग्लूकोज, गैलेक्टोज या फ्रुक्टोज पर मबनी होता है और इसी तरह से चर्बी ग्लाइसरॉल और फैटी एसिड्स पर मुनहसिर होते हैं। जब हम कहते हैं कि प्रोटीन का एक मॉलिक्यूल काफ़ी बड़ा होता है तो इसका मतलब ये है कि ये पॉलीपेप्टाइड की चेन से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। जैसे कई अमीनो एसिड्स पेप्टाइड बॉन्ड के ज़रिए से लिंक होते हैं और ये एक कड़ी बनाते हैं। इस लड़ी या कड़ी को हम पॉलीपेप्टाइड कहते हैं। हाजिमे के अमल में करना ये होता है कि इस पॉलीपेप्टाइड चेन को बीच से ब्रेक करके इंडिविजुअल अमीनो एसिड्स में तकसीम कर दें। इसी तरह से जो निशास्ता है वो पॉलीसैकेराइड अगर है, जैसे कि सेलुलोज है या ग्लाइकोजन है या स्टार्च है, ये कई एक कार्बोहाइड्रेट के इकाइयों से मिलकर बने होते हैं और अमल हाजिमे के दौरान में इन इकाइयों को तोड़ दिया जाता है।
तो इसी को हम ये समझते हैं कि जब ये इकाइयों में तब्दील हो जाते हैं तब ये अमल हाज़मे की मुकम्मल तकमील होती है और ये अब इस काबिल हैं कि इसको डायरेक्टली खून में डिफ्यूज़ कर लिया जाए। जैसे कि मैंने पहले सवाल किया था कि इंतहाई निखाहत की हालत में हम ग्लूकोज ही क्यों देते हैं, कोई और ग़िज़ा क्यों नहीं देते या स्टार्च क्यों नहीं देते, तो उसकी वजह यह है कि ग्लूकोज इकाई है, कार्बोहाइड्रेट्स की इकाई है जो आसानी से खून में मिल जाती है। तो अगर कोई कमज़ोर आदमी है जिसे तवानाई की ज़रूरत है तो इस इकाई को देने के नतीजे में फ़ौरन ही ग्लूकोज खून में मिल जाता है और तवानाई हासिल हो जाती है। जबकि इसके बजाय कोई और स्टार्च अगर हम दें या कोई और दूसरा मॉलिक्यूल दें तो पहले इसको अमल हाज़मे से गुजरना पड़ेगा, उसके बाद ही ये तवानाई देने के काबिल होगा। इसी बुनियाद पर हम ग्लूकोज को एक रेडीमेड फूड तसव्वुर करते हैं। हाज़मे के अमल में खामिरे या एंजाइम्स एक अहम रोल अदा करते हैं। खामिरों का अमल का दारोमदार पीएच और टेम्परेचर पर होता है। जैसे कि प्रोटीन को तब्दील करने वाले खामरे पेप्सिन पीएच टू पर अपना बेहतरीन असर जाहिर करता है, जबकि ट्रिप्सिन का असर पीएच आठ पर होता है। खामरे बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स होते हैं। इनकी मौजूदगी इस बात के लिए ज़रूरी है कि मेटाबॉलिक इवेंट्स की आगाज़ हो। मेटाबॉलिक इवेंट्स के आगाज़ के लिए खामरे निहायत अहम हैं। जैसे पेप्सिन खामरा अंडे की सफ़ेदी यानी अल्ब्यूमिन को हज़म करने के लिए 1.5 पीएच की ज़रूरत होती है, जबकि कैसीन जो कि एक मिल्क का प्रोटीन है इसको हज़म करने के लिए 1.8 पीएच की ज़रूरत होती है, जबकि यही पेप्सिन जब पीएच 8 हो जाता है तो इसकी कारकर्दगी मुकम्मल तौर पर रुक जाती है। खामिरों की कारकर्दगी का इन्हिसार तपिश पर भी होता है। तपिश के किसी हद तक बढ़ने से खामिरों की कारकर्दगी में इजाफा होता है, जबकि अगर तपिश 45 से 50 से ज़्यादा हो जाए तो खामिरे तबाह हो जाते हैं। कुछ खामिरे हीट रेसिस्टेंस या मुदाफ़े हरारत होते हैं, जैसे कि पपाया से होने वाला खामिरा पपाइन 70 और 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी अपनी कारकर्दगी बताता है और हाज़मे के अमल में हिस्सा लेता है। इसी तरह का एक मुशाबे खामरा पाइन एप्पल में भी पाया जाता है। हम ये देखते हैं कि कोई पकवान में गोश्त को गलाने के लिए पपाया का सुफूफ इस्तेमाल करते हैं, गोश्त को पपाए के सुफूफ से मिला देते हैं। इसकी वजह यह है कि जब इसको हीट किया जाता है, जब उसको बॉईल किया जाता है, तो ये खामिरा पपाइन 70 और 80 डिग्री पर भी अपनी कारकर्दगी बताता है और गोश्त को गलाने में मदद देता है। इसी वजह से पकवान की सूरत में हम ये करते हैं कि पपाया का सुफूफ गोश्त से मिलाते हैं और आसानी से गोश्त को गलाया जाता है।
अब हम देखेंगे कि प्रोटीन का हाजिमा किस तरह से होता है। जैसे कि मैं अभी बता चुका हूं, प्रोटीन अमाइनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। एक लड़ी है जो पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ी होती है और जुमला 20 अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं। बुनियादी तौर पर प्रोटीन पर अमल करने वाले खामरे दो तरह के होते हैं, एक तो एंडोपेप्टिडेजेस और दूसरा एक्सोपेप्टिडेजेस। और एंडोपेप्टिडेजेस ऐसे खामरे हैं जो कि अंदरूनी बॉन्ड्स को अलग करते हैं। एक्सोपेप्टिडेजेस से मुराद ऐसे खामरे हैं जो कि प्रोटीन पर बैरूनी टर्मिनल बॉन्ड्स को जुदा करते हैं। मैदे की दीवारें गैर आमिल पेप्सिनोजन अफराज करती हैं जिसे चीफ सेल्स रिलीज करते हैं। इसी तरह से ऑक्सिंटिक सेल्स हाइड्रोक्लोरिक तुरशा इफराज करती हैं। पेप्सिनोजिन तुरशे की मौजूदगी में एक्टिव पेप्सिन में तब्दील हो जाती है। मैं ये बताना चाहता हूँ यहाँ पर कि ये जो अमल है प्रोटीन के हाजिमे का अमल शुरू होता है मैदे से। मैदे की दीवारों में पेप्सिन अमल करके इसको पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टोन्स में तब्दील कर देता है। पेप्सिन, एक्टिव पेप्सिन प्रोटीन्स पर अमल करके इसको प्रोटियोजेस, पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ पर मौजूद तुरशा एक अहम रोल अदा करता है। हाइड्रोक्लोरिक तुरशे की वजह से यहाँ का पीएच दो होता है और ग़िज़ा तकरीबन आधी के तौर पर या नीम हल पजीर हो जाती है। इस नीम हल पजीर ग़िज़ा के सयाल को हम काइम कहते हैं। ये काइम आगे चलकर इंटेस्टाइन में दाखिल हो जाता है। प्रोटीन्स पर अमल करके इसको पॉलीपेप्टाइड्स में तब्दील करता है। इसी तरह से कार्बोक्सी पेप्टिडेजेस और अमाइनो पेप्टिडेजेस भी होते हैं। अपने अपने मुताल्लिका कार्बोक्साइल ग्रुप और अमाइनो ग्रुप पर अमल करके इन्हें हज़म करते हैं। ये जो दो एंजाइम्स और या खामरे हैं वो इंटेस्टाइनल वॉल से सीक्रेट होते हैं। मैं ये बताता चलूं कि दरअसल हाज़मे का अमल चार बुनियादी बातों पर इन्हिसार करता है। एक तो मोटिलिटी है, मोटिलिटी पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट की वजह से होती है और ये स्मूथ मसल्स जो हैं वो एक मुसलसिल अपनी हरकत के ज़रिए से ग़िज़ा को अंदर ढकेलते रहते हैं। दूसरी एक अहम वजह है यहाँ पर जो सीक्रीशंस हैं वो अहम रोल अदा करते हैं। सीक्रीशंस में एक तो ग्लैंडुलर सीक्रीशंस है और दूसरा एसिड सीक्रीशन है। इससे पहले कि ग्लैंडुलर सीक्रीशंस के बारे में मज़ीद कुछ जाने, हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि ग्लैंड्स किसको कहते हैं। ग्लैंड से मुराद कोई भी खलिया या खलियों का मजमुआ जो अपने इफराजात को पैदा करता है और खून में शामिल करता है, इसे हम गुदूद या ग्लैंड कहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे गुदूद अपने इफराजात को दाखिल करते हैं। इसमें एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है और एंडोक्राइन ग्लैंड्स, दो तरह के गुदूद भी पाए जाते हैं। मैदे में जब ग़िज़ा दाखिल होती है तो वहाँ पर दो तरह के खामरे शामिल हो जाते हैं। एक तो लबलबे से आने वाले खामरे जिन्हें हम पैंक्रियाटिक जूसेस कहते हैं, और दूसरा एक ग्रुप है जिसे हम बाइल के नाम से जानते हैं जो कि जिगर से हासिल होता है। ट्रिप्सिन एक खामरा है जो लबलबे के अफराजात में शामिल है। ये बुनियादी तौर पर ट्रिप्सिनोजिन की शक्ल में इफराज होता है जो इंट्रोकाइनीस हार्मोन की मौजूदगी में ट्रिप्सिन में तब्दील हो जाता है। पीएच सेवन से नाइन तक ट्रिप्सिन अपनी एक्टिविटी जाहिर करता है और प्रोटीन पर अमल करके इनको पेप्टोन्स और अमीनो एसिड्स में मुंतकिल कर देता है। इसी तरह से इंटेस्टाइन में कार्बोहाइड्रेट्स के हाजमे का अमल भी शुरू हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट्स का हाजमे का अमल जो कि सबसे पहले सलाइवरी ग्लैंड से शुरू हुआ था मुंह में, और ये सलाइवरी ग्लैंड्स मुंह में जो शुरू होते हैं ये टाइलिन नामी एंजाइम अफराज करते हैं जिसे हम अमाइलेज भी कहते हैं। अमाइलेज दरअसल एक लातीनी लफ्ज़ है जिसके माने हैं स्टार्च या निशास्ता। तो जाहिर है अमाइलेज निशास्ते पर अमल करके इसको छोटे छोटे कार्बोहाइड्रेट्स में बदल देता है। जब ये हाफ डाइजेस्टेड कार्बोहाइड्रेट्स इंटेस्टाइन में पहुंचते हैं तो इंटेस्टाइन में लबलबे के जूस में या लबलबे के अर्क में अमाइलेज होता है जिसको पहले एमिलोप्सिन कहा जाता था। ये अमाइलेज ग़िज़ा पर अमल करता है और इसमें मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स पर असर करके इनको सिंपल शुगर्स में तब्दील कर देता है, जैसे कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज या गैलेक्टोज। इसी तरह से दूध में मौजूद लैक्टोज को लैक्टेज खामरा या एंजाइम इकाई की शक्ल में तब्दील कर देता है। सुक्रोज सुक्रेज की मौजूदगी में मजीद हजम हो जाता है और इकाई में तब्दील होता है। इस तरह से मैदे में कार्बोहाइड्रेट के हाजमे का अमल मुकम्मल हो जाता है। अब हम बात करते हैं चर्बी का हाजमा कैसे होगा। चर्बी या फैट्स दरअसल ईस्टर्स हैं ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स के। ये पानी में इंतहाई नाहल पजीर हैं, इसलिए इन्हें आबपाशी या हाइड्रोलाइज करना निहायत ही मुश्किल है और इसके लिए इन्हें हज़म करने बाइल जूस की ज़रूरत होती है। बाइल जूस बेसिक मीडियम में होता है, इसमें कई तरह के सॉल्ट्स और पिगमेंट्स मौजूद होते हैं। बुनियादी तौर पर ये खलवी महलूल या अल्कलाइन सोल्यूशन होता है और ये जब इंटेस्टाइन में दाखिल होता है तो सबसे पहले इंटेस्टाइन को अल्कलाइन कर देता है। इस तरह से इसमें मौजूद सोडियम ग्लाइकोकोलेट और टारा ग्लाइकोकोलेट ये एक खलवी शक्ल दे देते हैं, जबकि इसमें पिगमेंट्स भी पाए जाते हैं। इसमें पिगमेंट सुर्ख सफरा और सब सफरा पाए जाते हैं। ये तमाम ग़िज़ा को अल्कलाइन बनाते हैं। और ये जो पिगमेंट्स हैं, एक बिलीवर्डिन है जिसे सब सफरा कहते हैं और दूसरा बिलीरुबिन है जिसे सुर्ख सफरा कहते हैं। इस बाइल की मौजूदगी की वजह से फैट्स इमुल्सिफाई हो जाते हैं और इस तरह से फैट्स छोटे छोटे ख़तरों या ड्रॉपलेट्स में तब्दील होते हैं और जब तक ये ख़तरों में तब्दील नहीं होते चर्बी का हाजमे का अमल नहीं हो पाता। इसी वजह से मैदे में बावजूद इसके कि गैस्ट्रिक लाइपेज मौजूद होता है, लेकिन फिर भी वहाँ पर फैट्स के हाजमे का अमल नहीं होता और ये सिर्फ छोटी आंत में होता है। चूँकि छोटी आंत में पैंक्रियाटिक जूस में लाइपेज नामी खामेरा मौजूद होता है और ये लाइपेज फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में चर्बी को, को तब्दील कर देता है। इस तरह से जिगर के इफराज, पित्त या बाइल के इफराजात और लबलबे के अफराजात की मौजूदगी में डिवोडिनम में तकरीबन तमाम ग़िज़ा का हाजमी अमल तकमील को पाता है और इस सूरत में ग़िज़ा जो कि दूधिया सयाल हो जाती है, इसको चाइल कहते हैं। इसको आगे के हिस्से में मुंतकिल किया जाता है जहाँ पर ग़िज़ा जज्ब हो जाती है। ड्यूडेनम में तकरीबन तमाम ग़िज़ा का हाजमी अमल तकमील को पाता है और ये ग़िज़ाई सूरत चाइल कहलाती है। इसको आगे के हिस्से में मुंतकिल किया जाता है जहाँ पर ग़िज़ा जज्ब हो जाती है। यहाँ दो अहम बातें हैं। एक तो ये कि जो जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है ये दो ओपनिंग्स में नहीं होते, ये माउथ में नहीं होता और साथ ही साथ रेक्टम के बाद भी नहीं होता। अनस में वॉलंटरी मूवमेंट्स की वजह से जो कुछ नाकाबिल हज़म ग़िज़ा है उसका इखराज अमल में आता है और इसी तरह से मुंह में भी वॉलंटरी मसल्स का कोई अमल दखल नहीं होता। यहाँ दो तीन अहम बातें हैं जो हम समझना ज़रूरी है। पहली चीज़ ये कि जब अमल हाज़मे का अमल होता है तो मैदा तुरशे की वजह से एसिडिक हो जाता है। ऑक्सिंटिक सेल्स या पैराइटल सेल्स तुरशा या हाइड्रोक्लोरिक तुरशा इफराज करते हैं। तो सवाल ये है, जब ये तुरशा इफराज करते हैं तो क्या वजह है कि ख़ुद ग़िज़ाई नाली या मैदा गल नहीं जाता? इसका जवाब ये है कि ग़िज़ाई नाली में म्यूकस सेल्स या बहुत सारे म्यूकस मौजूद होता है। मैदे की दीवारों में म्यूकस पैदा करने वाले खलिए होते हैं और इसको पूरी तरह से म्यूकस से लेस कर देते हैं, जो एक प्रोटेक्टिव लेयर का काम करती है। और जो मैदे की दीवारें हैं, मैदा खुद अमल हाज़मे से खारिज हो जाता है या दूर रहता है। दूसरी एक अहम बात यह है कि तुरशे की मौजूदगी के बावजूद यहाँ मैदे में एंटी एंजाइम सीक्रेट होते हैं जो मैदे की हिफाजत करते हैं। इसी तरह से मैदा का जो प्रोटोप्लाज्म है वो अल्कलाइन होता है, जबकि मैदे का पीएच टू होता है, इंतहाई एसिडिक होता है। इस वजह से प्रोटोप्लाज्म की बेसिसिटी या खलवी नवीयत की बिना पर यहाँ पर कोई मुज़िर असरात का इजहार नहीं होता और मैदा पूरी तरह से महफूज रहता है। इलियम में ग़िज़ा का इंजज़ाब होता है तो यहाँ पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिसमें ग़िज़ा जज्ब हो जाती है। तो ग़िज़ा का इंजज़ाब का अमल इलियम में होता है और ग़िज़ा के ज़्यादातर हाज़मे का अमल ड्यूडेनम में होता है। जब ये ग़िज़ा मुकम्मल तौर पर जज्ब हो जाती है तो जो गैर हज़म शुदा ग़िज़ा जो कि ज़्यादातर फाइबर्स पर, पानी पर और मुज़िर माद्दों पर मुश्तमिल होती है, वो अनस के ज़रिए खारिज कर दी जाती है और विलाई में जज्ब शुदा ग़िज़ा खून में असिमलेट हो जाती है। अब यहाँ पर एक बात जो ज़रूरी है वो ये है कि हमारे अंदर और बहुत सारे जानवरों में सेलुलोज हज़म करने के लिए कोई मैकेनिज़्म नहीं होता, क्योंकि कोई ऐसा एंजाइम जैसे कि सेलुलेज है, सेलुलेज एंजाइम इंसान में और बहुत सारे दूसरे जानवरों में नहीं होता। और चूँकि इस खामरे की गैर मौजूदगी की वजह से हम सेलुलोज ग़िज़ा को हज़म करने की सलाहियत नहीं रखते, जैसे कि लकड़ी है या कागज़ है या फाइबर है या प्लांट्स के खलवी दीवार हैं, इन्हें हम हज़म नहीं कर पाते। तो फिर हम क्यों इस तरह की ग़िज़ाएँ लें? इस तरह की ग़िज़ाओं का एक फ़ायदा ये है कि जब हम इस तरह की ग़िज़ाएँ लेते हैं जो हज़म नहीं होती, लेकिन ये फाइबर डेफिकेशन के अमल में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है और हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होता। इसी वास्ते देखने में आता है कि अक्सर डॉक्टर फाइबर के कसीर इस्तेमाल के लिए सजेस्ट करते हैं ताकि कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम ना हो, जो गैर हज़म शुदा ग़िज़ा है वो आसानी से बाहर खारिज कर दी जाए। ये जो सेलुलेज है वो एंजाइम माइक्रोबियल सिस्टम्स में पाया जाता है और कुछ टर्माइट्स पे भी ये मौजूद होता है। एक स्नेल है जिसे हम हेलिक्स पोमाशिया कहते हैं, ये एक सीपी है जिसमें सेलुलोज के हाज़मे का अमल होता है, लेकिन ये यकीन से नहीं कहा जा सकता कि इसकी वजह सेलुलेज एंजाइम की मौजूदगी है या फिर टर्माइट्स सेलुलोज को हज़म करने में मदद करते हैं। लेकिन देखने में आया है कि कुछ स्नेल्स में और क्रैब्स में ये एंजाइम सेलुलोज पाया जाता है। तो इस तरह के जानवरों में सेलुलोज डाइजेशन का अमल होता है। हमने आज के उन्वान में।
ये जानने की कोशिश की और ये जाना कि हाजिमा क्या है, किस तरह के हाजिमे के अक़साम हैं और ग़िज़ा किन किन हिस्सों में किस किस तरह से हज़म होती है। उम्मीद है कि ये तालीमी प्रोग्राम आपके लिए मुफीद होगा। इस सिलसिले में आपको मज़ीद जानकारी किताबों के ज़रिए से हासिल हो सकती है। आप इसमें इस सब्जेक्ट या इस टॉपिक के मुताले के लिए एनिमल physiology बाई दलीला वर्मा या एनिमल physiology बाई नीलसन या एनिमल physiology बाई यानसी रेफ़र कर सकते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप इस पते पर भी कंटेक्ट कर सकते हैं। फिर किसी और प्रोग्राम में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।